2 नवंबर को दिल्ली के तीस हजारी कोर्ट में वकीलों और पुलिस वालों के बीच झड़प हुई थी। इससे जुड़े कई वीडियोस वायरल हो रहे हैं। पिछले हफ्ते हुई झड़प की कुछ नई सीसीटीवी तस्वीरें भी सामने आई हैं। दावा किया जा रहा है कि तस्वीरें उस वक्त की हैं जब झड़प की शुरुआत हुई थी।
हंगामा, शोर, मारपीट और तोड़फोड़, ये तस्वीरें 2 नवंबर को दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट में हुए झड़प की हैं। ये वीडियो उस वक्त का बताया जा रहा है जिस वक्त पुलिस और वकीलों में झड़प की शुरुआत हुई थी। इन तस्वीरों में पुलिस बैरिकेडिंग गिरी हुई दिख रही है और आसपास खड़े लोग हंगामा कर रहे हैं। पुलिस की गाड़ी में तोड़फोड़ भी की जा रही है। काफी देर तक ये हंगामा चलता रहा। गाड़ियों पर पत्थर फेंके गए। इसी हंगामे के बीच एक हैरान करने वाली घटना हुई। यहां मौजूद लोगों ने पुलिस वैन के पास एक पुलिस वाले को पीटना शुरू कर दिया। तस्वीरों में साफ दिख रहा है कि एक साथ दर्जनों लोग उस पर टूट पड़े। बताया जा रहा है कि ये पुलिस वाला कोई और नहीं बल्कि एडिशनल डीसीपी हरेंद्र सिंह है। भीड़ के बीच काफी देर तक हरेंद्र सिंह घिरे रहे। बताया जा रहा है कि ये तस्वीरें शनिवार शाम करीब 4 से 3:45 बजे के बीच की हैं। तीस हजारी कोर्ट परिसर में हुए हंगामे का एक और वीडियो सामने आया है। इस सीसीटीवी फुटेज में पहले police officer DCP Monika Bhardwaj भागती दिख रही हैं। जहां पुलिस की गाड़ी में आग लगाई गई थी वो उसी तरफ जाती दिख रही हैं। वहां इतनी भीड़ थी कि डीसीपी खुद हंगामा कर रहे लोगों के बीच घिर गई। इसी वीडियो में कुछ ही पलों बाद डीसीपी भारद्वाज बड़ी मुश्किल से वहां से बचकर निकलती दिख रही हैं। उनके स्टाफ मेंबर्स और पुलिसकर्मी उन्हें सुरक्षित निकालते दिखे। ये वीडियो 2 नवंबर शाम करीब 4:19 का बताया जा रहा है। दिल्ली के तीस हजारी कोर्ट में वकीलों और पुलिस की झड़प के मामले में स्पेशल सीपी संजय सिंह और एडिशनल डीसीपी हरेंद्र कुमार का ट्रांसफर कर दिया गया है। दोनों अधिकारियों को कोर्ट के आदेश पर हटाया गया है। Team news nation.
तो तीस हजारी कोर्ट में वकीलों और पुलिस के बीच हुई इस झड़प के बाद गतिरोध को खत्म कराने की कोशिश हुई। गुरुवार को वकील और पुलिस के बीच सुलह कराने के लिए दिल्ली के सिविल लाइंस के गवर्नमेंट ऑफिसर्स मेस में कोऑर्डिनेशन मीटिंग भी हुई, लेकिन ये मीटिंग भी बेनतीजा ही रही।
वकीलों और पुलिस के बीच हुए विवाद के बाद बना गतिरोध जारी है। कोई पक्ष झुकने को तैयार नहीं है। गुरुवार को भी दिल्ली की सभी जिला अदालतों में वकील हड़ताल पर रहे और किसी भी अदालत में कोई कामकाज नहीं हो सका। वहीं पुलिस वालों ने भी अपनी सुरक्षा का खतरा मानकर कोर्ट परिसर से दूरी बनाए रखी। इसके पहले दिल्ली हाईकोर्ट ने दोनों पक्षों को बातचीत के जरिए गतिरोध खत्म करने की सलाह दी थी, जिसके बाद गुरुवार को बार एसोसिएशन के सदस्यों और दिल्ली पुलिस के सीनियर अफसरों के बीच बैठक भी हुई। लेकिन दोनों पक्षों के बीच हुए झगड़े का असर यहां भी देखने को मिला। बताया जा रहा है कि बैठक में दोनों ओर से तनातनी बनी रही, जिसकी वजह से बैठक शुरू होने के कुछ ही देर बाद ही वकील वहां से निकल गए और बैठक बेनतीजा रही।
ना तो तमाम अदालतों के प्रतिनिधि यहाँ पर पहुँचे, ना ही पुलिस के जो ऑफिसर्स, जो ज्वाइंट सीपी और जो वरिष्ठ अधिकारियों को कहा गया था कि उनकी मौजूदगी अनिवार्य है, वो भी यहाँ वकीलों को उसमें असंतोष लगा, जिस वजह से ये मीटिंग बेनतीजा रही और वकील यहाँ से निकल गए।
बैठक से निकलने के बाद वकीलों ने आरोप लगाया कि जिस मुद्दे पर गतिरोध बना है उस पर पुलिस अधिकारियों ने बात ही नहीं की, जिसकी वजह से वो लोग बैठक से बाहर निकल गए।
हमें बुलाया गया था बातचीत करने के लिए, उस टॉपिक पे इन्होंने बात नहीं की, इसलिए हम जा रहे हैं। ये हाई कोर्ट के ऑर्डर का मान सम्मान नहीं रख रहे, हम हाई कोर्ट के ऑर्डर का पालन करते हैं क्योंकि हम लायर और हमें करना चाहिए। अगर ये पॉजिटिव बात करेंगे हम तैयार, ऑलवेज तैयार हैं।
वहीं पुलिस का कहना था कि वो गतिरोध दूर करने की कोशिश के तहत ही बार एसोसिएशन के अधिकारियों के साथ बैठक करना चाहते थे, लेकिन कुछ मिसकम्युनिकेशन की वजह से बैठक कामयाब नहीं हो सकी।
हमने मीटिंग रखी थी अपने तीस हजारी बार एसोसिएशन के पदाधिकारी से। कुछ ऐसा लगता है कम्युनिकेशन गैप हुआ है।
इसके पहले दिन में दिल्ली के साकेत कोर्ट में वकीलों ने काफी देर तक विरोध प्रदर्शन किया। विरोध के दौरान इन वकीलों ने कोर्ट आने वाले अपने क्लाइंट्स को फूल देकर गांधीगिरी भी की और उनसे अपना साथ देने का आग्रह किया। इस बीच गुरुवार को हंगामे वाले दिन का एक और सीसीटीवी फुटेज वायरल हुआ है, जिसमें डीसीपी मोनिका भारद्वाज हंगामे के बाद लगी आग वाली जगह पर बचाव के लिए जाती दिख रही हैं। हालांकि इस फुटेज से यही लग रहा है कि मौके पर पहुंचने के बाद वो खुद भीड़ से घिर गईं, जिसके बाद उनके सहयोगी उन्हें वहां से निकाल कर ले गए। अवनीश चौधरी के साथ टीम न्यूज़ नेशन, दिल्ली।
और अब बात बर्निंग ट्रेन की। दिल्ली आ रही लखनऊ की ट्रेन में देर रात हड़कंप मच गया। एक कोच के नीचे आग लगने की खबर मिली तो मुसाफिर घबरा गए। आनन फानन में इस आग पर काबू पाया गया।
लखनऊ मेल में आग ने मचाया हड़कंप, वक्त रहते टल गया बड़ा हादसा। कोच के निचले हिस्से से निकलती आग की लपटें और तेजी से फैलता हुआ धुआं। तस्वीरें हरदोई की हैं, जहां वीआईपी ट्रेन लखनऊ मेल के एसी कोच में अफरा तफरी मच गई। वजह थी एसी कोच के निचले हिस्से में एक्सेल का जलना। आग की चिंगारी को देख रेलवे स्टेशन की टेक्निकल टीम भागी भागी पहुंची और अग्निशमन यंत्र के जरिए उस पर काबू पाने की कोशिश की गई। धुआं निकलता देख मुसाफिर भी सामान समेत लखनऊ मेल की एसी बोगी से नीचे उतर आए। पुलिस प्रशासन और रेलवे अधिकारियों ने उन्हें समझाया और फिर आग को बुझा लिया गया।
ट्रैक में धुआं निकल रहा होगा। जब हम लोग पहुंचे तो उसके पूर्व ही वहाँ पे फायर उपकरण जो रहते हैं गाड़ी में, उसके द्वारा जीआरपीएफ के जवानों द्वारा बुझा लिया गया।
बताया जा रहा है कि ट्रेन लखनऊ से दिल्ली आ रही थी तो लोगों ने झांक कर निचले हिस्से में आग लगी देखी। हरदोई पहुंचते ही ट्रेन को रोका गया और फिर आग पर काबू पाया गया।
कुछ नहीं, हमें दिल्ली जाना है, अस्पताल दिखाने सवेरे 8 बजे पहुंचना था। हम अभी आए, एकदम धुआं धुआं देखा, एकदम भाग खड़े हुए। हम नीचे उतरे, बच्चे सब परेशान हो गए। नीचे उतरे, अफरा तफरी का माहौल बन गया, धुआं लगा, आग लग गई। हम जान बचाने सामान वामान छोड़ के नीचे कूद नीचे आ गए, सब नीचे भाग खड़े हुए।
इस दौरान ट्रेन 1.25 घंटे तक हरदोई स्टेशन पर खड़ी रही। हालांकि जिस तरह लखनऊ मेल के एसी बोगी में अफरा तफरी मची और निचले हिस्से में आग लगी, वो जरूर मुसाफिरों के लिए डराने वाला रहा। हरदोई से प्रशांत पाठक के साथ टीम न्यूज नेशन।
और अब खबर मध्य प्रदेश के जबलपुर से, जहां बदमाशों ने एक युवक की बेरहमी से पिटाई कर दी और पिटाई के दौरान बदमाश फिल्मी डायलॉग्स भी बोल रहे थे।
बाप का, दादा का, भाई का, सबका बदला लेगा तेरा फैजल।
फिल्म गैंग्स ऑफ वासेपुर का ये डायलॉग तो आपको याद ही होगा। अब आपको रियल लाइफ में इसी डायलॉग को दोहराते चंद चेहरे दिखाते हैं।
भाई का, दादा का, सबका बदला लेगा ये फैजल।
ये बदमाश फिल्मी डायलॉग को दोहराते हुए एक शख्स को बेरहमी से पीट रहे हैं। धुंधली तस्वीरों के पीछे वो शख्स चीख रहा है, चिल्ला रहा है, रहम की भीख मांग रहा है, लेकिन बदमाशों को रहम नहीं आई, वो उसे पीटते रहे। हम इन तस्वीरों को आपको दिखाना तो नहीं चाहते, लेकिन मध्य प्रदेश के जबलपुर में वासेपुर कांड को जिस तरह से दोहराया गया और इन बदमाशों ने सरेआम कानून को हाथ में लिया, उसे दुनिया के सामने लाने के लिए इन तस्वीरों को दिखाना बेहद जरूरी है। जबलपुर के आधारताल इलाके में एक सुनसान जगह पर 3-4 लोगों ने एक शख्स को पकड़ा और उसे बेदर्दी से पीटना शुरू कर दिया। जब इसकी तस्वीरें वायरल हुई तो पुलिस हरकत में आई और आरोपियों के खिलाफ संगीन धाराओं में केस दर्ज किया।
मुख्य आरोपी राजेंद्र मेहरा और बड़े मियां है, राविन विश्वकर्मा है, अमित है। इन लोगों ने छोटू पटेल, आकाश उर्फ आकाश पटेल, गोलू की पिटाई की है। 341, 327, 506 और 365 का मामला दर्ज कर दिया गया है। इसके अलावा इनका जिला बदर और एनएसए भी तैयार किया जा रहा है और इनके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
भाई का, दादा का, सबका बदला लेगा ये फैजल।
इस वीडियो का कनेक्शन सिर्फ वासेपुर फिल्म के डायलॉग से ही नहीं है, बल्कि पटकथा भी उसी से मिलती जुलती है। पुलिस का दावा है कि मारपीट की ये घटना जबलपुर में सक्रिय दो गुटों में वर्चस्व की जंग का नतीजा है।
आपस में दो गुटों की गुटबंदी है, वर्चस्व को लेकर इनका आपस में लंबे समय से विवाद चल रहा है।
पुलिस मारपीट करने वाले गैंग के दो लोगों को हिरासत में लेकर आरोपियों का सुराग लगाने की कोशिश कर रही है, लेकिन अब तक वो पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। Team news nation.